आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
तो हमारा जो क्वेश्चन है वो कहता है which of the following have porous body ठीक है porous body and are diploblastic तो हमें यहाँ पे ऐसी ऑर्गेनिज्म बताने हैं जिनके पास प्रेजेंट हो यहाँ पे पोर्स और जिनके पास प्रेजेंट हो दो जर्म लेयर्स या फिर दो जर्मिनल लेयर्स जिनको हम कहते हैं, सबसे पहली तो होती है एक्टोडर्म और दूसरी होती है हमारी एंडोडर्म ठीक है? तो ये दो जर्म लेयर्स इसलिए यहाँ पे है diploblastic तो जो porous body वाला फाइलम है हमारा, उसे हम कहते हैं पोरीफेरा ठीक है? पोरीफेरा या फिर स्पॉन्जेस तो यहाँ पे अगर हम फ़र्स्ट ऑप्शन देखें तो यहाँ पे है ओरिलिया और ओबीलिया ठीक है? दोनों के दोनों ही हैं हमारे सेकंड फाइलम में, जिनका नाम है निडेरिया ठीक है? निडेरिया है उसके बाद एडम्सिया और यूप्लेक्टेला। तो यूप्लेक्टेला तो हमारा एक स्पॉन्ज है, पर एडम्सिया नहीं है तो हमारा ऑप्शन बी भी गलत और ए भी गलत। और अगर हम ऑप्शन डी देखें तो यहाँ पे साइकॉन हमारा स्पॉन्ज है, पर जो हाइड्रा है वो हमारा स्पॉन्ज नहीं है, वो है एक सीलेंट्रेट तो हमारा ऑप्शन डी भी गलत। इसलिए हमारा ऑप्शन यहाँ पे बनेगा सी, जो कि है ल्यूकोसोनेलिया एंड स्पॉन्जिएला। ये जो दोनों के दोनों हैं हमारे, इनके पास है porous body, ये है diploblastic और ये बिलोंग करते हैं फाइलम पोरीफेरा से। इसलिए हमारा जो यहाँ पे आंसर बनेगा वो बनेगा आंसर सी।
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।